नमस्कार, capital tv का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। पीएम मोदी का विदेश दौरा और विपक्ष ढूंढे मौका। जी हां, पीएम मोदी रूस और ऑस्ट्रिया के दौरे पर हैं। पुतिन के रूस में मोदी मोदी की गूंज है, भारत का डंका बज रहा है और चीन पाकिस्तान के साथ साथ विपक्ष भी बौखला रहा है। मोदी के रूस दौरे से विपक्ष बेदम है, तो वहीं राहुल गांधी मणिपुर का दौरा कर आग में घी डालने का काम कर रहे हैं। राहुल गांधी को मणिपुर की शांति पच नहीं रही है, इसलिए मणिपुर का राजनीतिकरण करने के लिए आज वहां पहुंचकर राहत शिविर में रह रहे पीड़ितों से मुलाकात की है, पर राहुल गांधी को मणिपुर जाना महंगा पड़ गया है। तो वहीं Mamata Banerjee को सुप्रीम कोर्ट ने झटका दे दिया है। Sandeshkhali मुद्दे पर सीबीआई जांच के खिलाफ ममता सरकार की याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया, तो ममता दीदी भी बेदम है। तो Tihar Jail में बंद Arvind Kejriwal का भी दम निकल रहा है, क्योंकि हाईकोर्ट ने केजरीवाल को बेदम कर दिया। झारखंड की बात करें तो हेमंत सरकार ने बहुमत तो साबित कर दिया, पर पार्टी में बगावत के डर से Hemant Soren भी बेदम है। तो कैसे विपक्ष अलग अलग मुद्दों पर बेदम है, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
पीएम मोदी रूस में है, चीन और पाकिस्तान की बौखलाहट समझ में आती है, लेकिन भारत में रह रहे हमारे नेता यानी कि विपक्ष के नेता क्यों बौखला रहे हैं?
क्योंकि इनमें कोई फर्क नहीं है। जो लोग भारत को नीचे दिखाना चाहते हैं उस गैंग में हमारा विपक्ष भी शामिल है। अगर ऐसा नहीं होता तो कम से कम यह बदतमीजी तो नहीं होती कि नॉन बायोलॉजिकल प्रधानमंत्री वहां जाके क्या करेंगे। ये इस तरह की भाषा, वो देश को रिप्रेजेंट करने के लिए गए हुए वहां। वहां भारतीय जनता पार्टी निगोशिएट नहीं कर रही है। वहां से जो कुछ हासिल होगा वो देश के लिए हासिल होगा। अगर वहां से कोई वेपन होगा, कोई ट्रेड के ऊपर करार होगा, उसका फायदा नुकसान देश को होगा। आप हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को ही कमजोर करने पर लगे रहेंगे तो फिर नुकसान किसको होगा? देश को होगा। देश का नुकसान कौन चाहता है? देश के दुश्मन चाहते हैं, चीन चाहता है, पाकिस्तान चाहता है, और तमाम एंटी इंडिया लॉबी जो पूरी दुनिया में आजकल ज्यादा ही एक्टिव है वो चाहता है। और आप क्या कर रहे हो? आप उन्हीं के साथ सुर में सुर मिला करके उनके एजेंट की तरह काम कर रहे हो। एक तो सवाल गलत आप पूछ रहे हो, गलत टाइमिंग है, लेकिन राहुल गांधी की टाइमिंग बहुत ही सॉलिड है। वो इसलिए क्योंकि आप हेडलाइन में एक फुटनोट देना चाह रहे हो कि प्रधानमंत्री तो वहां गए लेकिन देश जो है वो अशांत है।
राहुल गांधी की विपक्ष की एक पूरी स्ट्रेटजी का ही हिस्सा है कि प्रधानमंत्री मोदी कहीं भी विदेश जाएंगे, ट्रेड के लिए जाएंगे, किसी चीज के लिए जाएंगे, ये विपक्ष ये साबित करने की कोशिश करेगा कि हिंदुस्तान डिस्टर्ब्ड है, यहां डेमोक्रेसी नहीं है, यहां रूल ऑफ लॉ नहीं है, ताकि आप इन्वेस्टर्स को और हिंदुस्तान के प्रति जो रवैया है दुनिया का, उसमें आप चोट पहुंचा सकें। पूरी दुनिया की नजर है कि प्रधानमंत्री मोदी पुतिन के साथ मिलकर क्या करेंगे। अमेरिका पहले से परेशान है, चीन परेशान है, यूरोप के बहुत सारे कंट्रीज परेशान हैं कि हिंदुस्तान कैसे इस मकाम पे है कि वो ईरान के साथ भी बिजनेस कर रहा है, रूस के साथ भी बिजनेस कर रहा है और अमेरिका को इग्नोर कर रहा है। मतलब पूरी दुनिया की नजर इस विजिट के ऊपर है और हिंदुस्तान का जो विपक्ष है वो हिंदुस्तान की अहमियत कम करने में जुटा हुआ है।
बिल्कुल सर, आपने सही कहा कि जो दुश्मन देश है उन्हीं की लिस्ट में ये विपक्ष के नेता शामिल हो रहे हैं। लेकिन आज राहुल गांधी मणिपुर पहुंचे क्यों? क्या जानबूझकर उन्होंने आज की तारीख को ही चुना ताकि पीएम वहां हो और वो मणिपुर जाके राजनीति करें?
देखिए, पीएम मोदी का दौरा तो पहले से निर्धारित था और बताया जा चुका था, शेड्यूल सारे लोगों के सामने थे। लेकिन जो मणिपुर जाने का फैसला राहुल गांधी का था वो तो गुजरात दौरे के बाद निर्धारित हुआ। कांग्रेस की तरफ से कहा गया कि मणिपुर के दौरे पर राहुल गांधी जाएंगे और वो भी 8 जुलाई को जाएंगे। तो ये पहले पीएम मोदी का दौरा और उसी दिन राहुल गांधी का मणिपुर जाना और मणिपुर जाते ही वहां पर फायरिंग करवाना। ये करवाना शब्द इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जब जब ये मणिपुर गए हैं तब तब अशांति और बढ़ी है। आप प्रवोक करने के लिए जाते हो। आप अगर वहां जा रहे थे तो क्या आपने पहले से कांग्रेस के नेताओं को कहा कि वहां के सारे कम्युनिटी को इकट्ठा करो, मैतेई समुदाय के कुछ नेताओं को लाओ, कांग्रेस के भी है कई लोग हैं, कुकी समुदाय के नेताओं को लाओ, इन लोगों को एक मंच पर लाओ और हम दिखाएंगे कैसे वहां शांति और सद्भावना होती है। ये तो नहीं कहा। उन्होंने क्या किया कि जो कैंप है उसमें जाएंगे, पीड़ितों से मिलेंगे, मीडिया में हेडलाइन बनेगी, वो अपनी व्यथा सुनाएंगे और दूसरे कैंप में जाएंगे वो अपनी व्यथा सुनाएंगे। दोनों लोगों को और लड़ाओ और भिड़ाओ और फिर बैकडोर से आतंकियों को पैसा भिजवाओ। ये कांग्रेस की पॉलिसी दिखाई पड़ रही है। नॉर्थ ईस्ट में कांग्रेस की ऐसी पॉलिसी पहले से ही रही है कि वहां पर अस्थिरता लाओ, परेशानियां ज्यादा होगी तो कांग्रेस की सरकार होगी। अब भारतीय जनता पार्टी ने उस अस्थिरता को खत्म किया तो इन लोगों को लगा कि अब तो भारतीय जनता पार्टी वहां शांति स्थापित कर चुकी है पूरे नॉर्थ ईस्ट में, तो उसके बाद क्या होगा, हम नॉर्थ ईस्ट से गायब हो गए। कहीं भी कांग्रेस की सरकार नॉर्थ ईस्ट में अभी बची नहीं है। लोकसभा चुनाव में इस बार मणिपुर की दोनों सीटों पर कांग्रेस जीती। कैसे जीती? क्योंकि वहां पर अशांति है। तो जहां जहां अराजकता अशांति रहे वहीं पर कांग्रेस के लिए मौका दिखाई पड़ता है। और राहुल गांधी की इस यात्रा में यही दिखाई पड़ रहा है कि वो वहां पर शांति व्यवस्था कायम करने के लिए नहीं बल्कि और हिंसा फैलाने के लिए गए हैं। और पीएम मोदी के इस दौरे पर उनकी जो यात्रा के शेड्यूल तय की गई, डॉक्टर साहब ने बता दिया कि कैसे वो विपक्ष और चीन, पाकिस्तान और देखा जाए तो अमेरिकी लॉबी, ये सब एक प्लेटफॉर्म पर दिखाई पड़ते हैं कि जहां भारत मजबूत होने की दिशा में हो वहां उसके पैर को खींचने की कोशिश करो ताकि कमजोर सरकार, कमजोर देश इनकी कठपुतली बनी रहे।
बिल्कुल सर। सर बात अगर दिल्ली की करें तो Arvind Kejriwal ने एक हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी जिसमें उन्होंने वकीलों से अतिरिक्त मुलाकात का समय मांगा था। हालांकि सुनवाई भी हुई, हाईकोर्ट ने ईडी को और Tihar Jail को नोटिस जारी किया, लेकिन वो क्यों वकीलों से इतना ज्यादा मिलना चाहते हैं, दिक्कत क्या है?
देखिए, दिक्कत सबसे बड़ी ये है कि Arvind Kejriwal के हाथ से कमांड जो है, वो अथॉरिटी, वो जो कंट्रोल पार्टी के ऊपर, सरकार के ऊपर, वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है। आज मैं देख रहा था भाई, इंडियन एक्सप्रेस स्टोरी कर रहा है और स्टोरी ये कर रहा है कि लोग जो है मुख्यमंत्री के रूप में आतिशी मार्लेना को चाहते हैं। भाई ये तो बड़ा गजब है।
सुनीता जी को पचेगा नहीं।
सुनीता जी को नहीं पचेगा, केजरीवाल को नहीं पचेगा।
<laughs>
इसका मतलब है कि अंदर एक खबर आई है कि वो लीड करेगी तो बहुत और भी लोग होंगे जो पुराने हैं उससे, वो लीड करना चाहेंगे। एक तो पार्टी के अंदर बवाल, उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, ये तो किसी के बस की बात नहीं है। सुनीता केजरीवाल नहीं कंट्रोल कर सकती, तो वो ये चाहते हैं कि कोई संदेशवाहक हमसे रोज डेली मिले, वकील के बहाने, डॉक्टर के बहाने, ताकि मैं रोज कंट्रोल कर सकूं। वहां टेलीविजन देखते हैं, वो न्यूज देखते हैं, न्यूज में क्या आ रहा है, नहीं आ रहा है। अभी पूरा सत्र खत्म हो गया, केजरीवाल के नाम पे कुछ नहीं, तो वो बैठे बैठे तो वो उसको लगेगा कि तो और गड़बड़ हो जाएगा, दबाव नहीं बन पाएगा। तो ये दिक्कत जो है कि हम कंट्रोल कैसे करें, संदेश कैसे भेजा जाए, एक तो पार्टी के अंदर और दूसरा पार्टी के बाहर भी। हर जगह उनको तो कंपटीशन में, उनको तो 2029 में प्रधानमंत्री बनूंगा मैं, ये हर जगह राहुल राहुल हो रहा है तो केजरीवाल का नाम लेने वाला कोई बचेगा ही नहीं। ये व्यक्ति मीडिया के लिए जिंदा है, मीडिया के लिए राजनीति करता है, मीडिया के लिए सब कुछ करता है, और मीडिया से ही अगर ये गायब हो गया तब तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो एक स्ट्रेटजी ये भी होती है उसकी कि रोज supreme court, high court, lower court में कुछ न कुछ केजरीवाल का चलते रहना चाहिए ताकि मीडिया में हमारा नाम चलता रहे। एक नंबर दो, उसको ये भी मालूम है कि अगर उसने कंट्रोल उसके हाथ से गया दिल्ली में पार्टी टूट फूट के आपस में लड़ झगड़ करके जो ही लोग स्वाहा हो जाएंगे। और तीसरी जो सबसे अहम चीज़ है कि दिल्ली के चुनाव आने वाले हैं, 6 महीना पहले से ही पैसा कौड़ी का हिसाब किताब कर देते हैं ये लोग पार्टी वाले, कहाँ पहुँचाना है, कहाँ सेव करना है, क्योंकि जैसे ही वो नज़दीक आता जाएगा तो ईडी सीबीआई की भी नज़र पड़ती है। तो ये सारी काम करने हैं और कोई मुलाकात के लिए वक्त नहीं है, लोग मिल नहीं पा रहे, किससे हम अपना मैसेज पहुंचाएं। और एक जो मैसेज पहुंचाने का काम भी करता था वो हमारे बगल के कमरे में आ गया है, वो विभव, वो भी तिहाड़ में ही है। तो फिर ये कम्युनिकेशन गैप को खत्म करने के लिए Kejriwal छटपटा रहे हैं, इसलिए वो कोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे हैं।
लेकिन बार बार दरवाजा खटखटा रहे हैं, राहत तो नहीं मिल रही है, लेकिन राहत तो Mamata Banerjee को भी नहीं मिली है। Sandeshkhali मुद्दे पर सीबीआई की जांच जो है वो जारी रहेगी, इस पे आपसे रिएक्शन लेना चाहेंगे। और एक बात, झारखंड में Hemant Soren ने बहुमत तो साबित कर दिया है, लेकिन क्या पार्टी में बगावत हो जाएगी आगे?
देखिए, Mamata Banerjee के साथ जो हुआ आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसके बाद अगर नैतिक आधार पर देखा जाए तो Mamata Banerjee को इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि जस्टिस BR Gavai और जस्टिस विश्वनाथन, इन दोनों की बेंच में सुनवाई और इनके वकील कौन? वही अभिषेक मनु सिंघवी। अभिषेक मनु सिंघवी को पिछली बार इन्होंने राज्यसभा भेजा था इसी कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर कि हमारे मामले आप लड़ेंगे सुप्रीम कोर्ट में, कुछ न कुछ आपकी अच्छी खासी बनती है तो वहां सामंजस्य स्थापित करो, मैनेज करो। लेकिन उल्टा पड़ गया। वहां अभिषेक मनु सिंघवी जैसे ही पहुंचे और BR Gavai ने कहा कि आप किसको सुरक्षा देना चाहते हैं, किसको बचाना चाहते हैं? आप एक प्राइवेट पार्टी के लिए, इंडिविजुअल के लिए आप हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आ गए और उसमें भी सीबीआई इंक्वायरी से क्या तकलीफ हो सकती है? यानी कि आप किस किस को बचाना चाहते हैं यह पहले बता दीजिए, उसके बाद इस पर फैसला होगा। अब इन लोगों के लिए इससे बड़ी बेइज्जती की बात क्या हो सकती है कि आप शाहजहां शेख जैसे लोगों को बचा रहे हो, वहां पर 43 FIR दर्ज किए गए हैं और सबको सीबीआई को सौंपने के आदेश हाईकोर्ट से आए हैं। आप कह रहे हैं नहीं सीबीआई नहीं पुलिस करेगी। फिर जस्टिस ने कहा कि आप जो बार बार कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट की मशीनरी के ऊपर, पुलिस के ऊपर यह सवालिया निशान है कि हम निकम्मे हैं, तो निकम्मे तो हो, अगर निकम्मे नहीं होते तो इतने दिनों में आपने क्या किया? वो फाइंडिंग्स अभी सुप्रीम कोर्ट में रखा हुआ होना चाहिए कि इतने लोगों को गिरफ्तार किया, ये हमें सामने आया है, हम लोगों ने इन लोगों को पकड़ा है और आगे हम ऐसी कार्रवाई करने जा रहे हैं। आपके पास कुछ नहीं है हाथ में और सीबीआई पर रोड़ा लगा रहे हैं। इसके बाद इन लोगों को आगे कुछ बोलने का मौका मिलता, इससे पहले ही रिजेक्ट कर दिया गया। ये इतनी बड़ी बेइज्जती है कि मोरल ग्राउंड पर इस्तीफा दे देना चाहिए Mamata Banerjee को। और ऐसे ही ये Hemant Soren की बात है, बहुमत साबित कर लिया। अब इनके साथ दो टेंशन चल रही है साथ साथ में कि कहीं फिर से गिरफ्तारी ना हो जाए। एक तो परेशानी है ही, सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने 3 बार Hemant Soren को जमानत देने से इनकार कर दिया था। कपिल सिब्बल गए थे जब केजरीवाल का मामला लेकर कि केजरीवाल की तरह इनको भी छोड़ दीजिए, फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने भगा दिया था। और अब स्थिति यह है कि कभी भी बेल रिजेक्ट हो सकता है। टेंशन उस बात की है और दूसरे टेंशन ये जो चंपई सोरेन ने पैदा करके रखा है कि अभी तो बहुमत साबित हो गई है, अभी विधायक सारे ऐसे नहीं है कि Hemant Soren के साथ हैं, लेकिन तत्काल वो कोई कदम नहीं उठाना चाहते, चुनाव सर पे है, तो पूरी स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि चुनाव से पहले कैसे इनको एक बड़ा झटका दिया जा सकता है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो मॉस्को पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जोरदार स्वागत हुआ है। सभी की नजर मोदी और पुतिन के बीच होने वाली मुलाकात पर है। तो विपक्ष मोदी के रूस दौरे से परेशान है। राहुल गांधी भी मणिपुर दौरे को लेकर सवालों के घेरे में आ गए हैं और कोर्ट से जिस तरह से Mamata Banerjee और केजरीवाल को झटका लगा है, उससे उनकी मुसीबत और बढ़ने वाली है। विपक्ष की बढ़ती मुसीबतों पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।